लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले बिग बॉस के 11 वे सीजन की शुरुआत हो चुकी है घर में जहां लडाईयों के बीच दूसरे एपिसोड में शो का पहला नॉमिनेशन हुआ जिसमें शिलपाशिंदे, जोती कुमारी, जुबैर खान, अर्शी खान और बंदगी कालरा को मिला कर 5 कंटेस्टेंट एमिक्षन के लिए नॉमिनेट हुए हैं इसी बीच घर को पहले लवबर्ड भी मिल गए हैं, जिनकी नजदीकियों के बारे में घर के सभी कंटेस्टेंट ने चर्चा शुरू कर दी हैं घर में पहले लवबर्ड के तौर पर प्रियंक शर्मा और हिना खान का नाम जोड़ा जा रहा है दरसल प्रियंक जब शर्टलेस होकर वर्काउट कर रहे थे उस दोरान अक्षरा उर्फ हिना भी उनके साथ वर्काउट करने लगी दोनों ना सिर्फ वर्काउट के दोरान काफी देर तक साथ रहे बलकि उन्होंने बाद में एक साथ टाइम भी स्पेन किया हिना और प्रियंका की इन ही बढ़ती नजदीकियों को देख कर हाउज मेट्स ने उनके लिंक अब के बारे में बातें करनी शुरू कर दी हैं हिना और प्रियंका की बढ़ती नजदीकियों को देख बेनापशा सुनावाला के साथ बैठे कंटे स्टेंड विकास गुपता कमेंट करते देखे उन्होंने दोनों को देख कर कहा दिल तो पागल है बेनापशा उनकी बात काट कर दोनों को सिर्फ दोस्त बताती नजर आई तो वहीं विकास का कहना था कि दोस्ती ही प्यार है, कम ही लोग जानते हैं कि प्रियंक, विकास के काफी करीबी मानें जाते हैं, दोनों एक दूसरे को लंबे टाइम से जानते हैं, हिना और प्रियंक काफी देर तक के एक दूसरे के साथ वर्काउट करते रहे, जहां बाकी कं टेस्टेंट डोनों के अपेर की गौसिप करते देखे, वहीं प्रियंक, फाइनली टीवी की बहु को रियलिटी स्टार का साथ मिलाई ये कहकर बातों को एग्नोर करते नजर आए